Welcome to Hollywood in Hindi presenting Miss Bala. ये कहानी है ग्लोरिया नाम की एक मेकअप आर्टिस्ट की जो अमेरिका में काम करती थी। वो अपनी गाड़ी से बॉर्डर क्रॉस करके मेक्सिको पहुंचती है। दरअसल Gloria Miss Bala beauty contest में अपनी बचपन की दोस्त सूजू की मदद करने के लिए आई होती है, जो अपने छोटे भाई की देखभाल करते हुए उसके साथ रहती थी। अगले दिन उन्हें miss bala ब्यूटी कॉन्टेस्ट के लिए निकलना होता है, मगर आज की रात ग्लोरिया सूजू का मेकअप करके उसे तैयार करती है क्योंकि सूजू किसी को इम्प्रेस करना चाहती थी। और वो दोनों पहुंचती हैं एक क्लब में, जहां उनका मकसद होता है पुलिस चीफ सौसदो को इम्प्रेस करना, जो कि ब्यूटी कॉन्टेस्ट को कुछ हद तक फाइनेंस भी करता था। लेकिन क्लब में सौसदो को ग्लोरिया पसंद आ जाती है और वो उसे अपनी बाहों में ले गलत तरीके से छूने लगता है, मगर ग्लोरिया वहां से बहाना लगा के वॉशरूम चली जाती है और वो नहीं जानती थी कि उसकी जिंदगी कैसे बदलने वाली है। तभी वेंटिलेशन वाली जगह से कुछ गैंगस्टर्स लेडीज वॉशरूम में पहुंचते हैं, जहां पोलो नाम का गैंगस्टर ग्लोरिया को मारने ही वाला होता है, मगर उनका लीडर लीनो उसे छोड़ने का फैसला करता है। फिर वॉशरूम से निकलकर ग्लोरिया अपनी दोस्त सूजू के पास जल्दी से पहुंचने की कोशिश कर रही होती है ताकि वो उसे बचा के वहां से निकल सके। लेकिन इतने में ही लीनो वहां अपने आदमियों के साथ गोलियां बरसानी शुरू कर देता है, जिससे भगदड़ मच जाती है। दरअसल ये हमला पुलिस चीफ सौसेदो को मारने के लिए किया गया होता है, जिसे उसके आदमी वहां से बचा के ले जाने में कामयाब होते हैं। और ग्लोरिया भी खुद को बचाने के लिए बाकी लोगों के साथ पिछले दरवाजे से भागती हुई बाहर निकल जाती है। फिर थोड़ी देर में ही पुलिस और एम्बुलेंस की गाड़ियां वहां पहुंच चुकी होती हैं, लेकिन ग्लोरिया को उसकी दोस्त सूजू कहीं नहीं दिखती। और ग्लोरिया बाकी सभी लोगों की तरह उस क्लब के सामने बने कैफे में पहुंचकर वहां रखी एक कुर्सी पे बैठ अपनी दोस्त सूजू को फोन मिलाने की कोशिश करती है, मगर सूजू का फोन not reachable होता है। साथ ही ग्लोरिया को हॉस्पिटल में फोन करने पर भी सूजू की कोई जानकारी नहीं मिलती। इस सारी परेशानी के बीच सोचते सोचते ग्लोरिया की आंख लग जाती है और वो सुबह होने पे खुद को उस कैफे में अकेला पाती है। तभी वो सूजू के भाई को फोन करके संदेश देती है कि सूजू के फोन की बैटरी खत्म हो गई है और उन दोनों को समय लगेगा घर वापस आने के लिए। फिर जैसे ही ग्लोरिया कैफे से बाहर निकल वहां मौजूद पुलिस वाले से अपनी दोस्त सूजू को ढूंढने के लिए मदद मांगती है। वो पुलिस वाला ग्लोरिया को पुलिस स्टेशन जाने को बोलता है, मगर ग्लोरिया चालाक बनते हुए कहती है कि उसने गैंगस्टर्स को देखा था जिनका हुलिया वो पुलिस को बता सकती है। इसीलिए वो पुलिस वाला ग्लोरिया को अपनी गाड़ी से पुलिस स्टेशन ले जा रहा होता है, जहां वो इस बारे में किसी को रेडियो पे बताता भी है। दरअसल वो पुलिस वाला गैंगस्टर से मिला होता है जो गाड़ी को सड़क पर रोक के अपना लंच लेने के बहाने एक होटल में चला जाता है। लेकिन कुछ ही देर में गैंगस्टर पोलो अपने लोगों के साथ उस होटल से निकलकर ग्लोरिया की तरफ बढ़ता है, जिनसे ग्लोरिया भागती हुई भी खुद को बचा नहीं पाती और वो गैंगस्टर उसे एक दूसरी गाड़ी में जबरदस्ती बिठा के वहां से ले जाते हैं। फिर पोलो ग्लोरिया को लेकर अपने अड्डे पहुंचता है, जहां उन लोगों का गोला बारूद एक गाड़ी से उतर रहा होता है। दरअसल वो जगह एक वैश्या घर होती है और वहीं एक बार फिर से ग्लोरिया की मुलाकात उस गैंग के लीडर लीनो से होती है, जो ग्लोरिया का पासपोर्ट और ड्राइविंग लाइसेंस अपने पास रख लेता है। साथ ही लीनो एक सौदा करता है कि अगर ग्लोरिया उसका एक काम करेगी तो वो उसकी दोस्त सूजू को ढूंढने में उसकी मदद करेगा और ना चाहते हुए भी ग्लोरिया को इस सौदे के लिए हाँ कहनी पड़ती है।
जिसके लिए लीनो ग्लोरिया को एक रेडियो सेलफोन के साथ गाड़ी में बैठाने के दौरान उनके काफिले में चलने को कहता है, जहां ग्लोरिया की गाड़ी के आगे और पीछे एक एक गाड़ी होती है। फिर कुछ दूर जाने के बाद लीनो द्वारा मिले संदेश अनुसार ग्लोरिया अपनी गाड़ी को एक कोने के घर के पास खड़ा करके उन लोगों की गाड़ी में जाकर बैठ जाती है और वो लोग एक ऊंची जगह पर अपनी गाड़ी को रोककर इकट्ठे होते हैं, जहां लीनो एक रिमोट की मदद से ग्लोरिया वाली गाड़ी में विस्फोट कर उस कोने के घर को तबाह कर देता है, जिसे देख ग्लोरिया बहुत ज्यादा घबरा जाती है। तभी वहां से निकलने से पहले लीनो के पूछने पर ग्लोरिया बताती है कि कल रात को वो उस क्लब में अपनी दोस्त सूजू के साथ किसी से miss bala ब्यूटी कॉन्टेस्ट के सिलसिले में मिलने गई थी। फिर गाड़ी से लीनो ग्लोरिया को उस जगह लेके जाता है जहां ब्यूटी कॉन्टेस्ट चल रहा था और ग्लोरिया से जबरदस्ती उस कॉन्टेस्ट में हिस्सा लेने के लिए कहते हुए फिर से रेडियो सेलफोन पकड़ा देता है। वहां पोलो अपनी जान पहचान से ग्लोरिया का रजिस्ट्रेशन भी करवा देता है। दरअसल वहां तीन दिन रिहर्सल चलने वाली थी और चौथे दिन कॉन्टेस्ट होना था। फिर जब ग्लोरिया वॉशरूम जा रही होती है तब पोलो भी उसका पीछा करता है, लेकिन ग्लोरिया बहुत ही तेजी से आगे बढ़कर वॉशरूम का गेट बंद कर लेती है और जल्दी से वॉशरूम की खिड़की से निकलकर वहां से भाग जाती है। बाहर निकल के ग्लोरिया को पार्किंग एरिया में एक अमरीकी दिखता है, जिससे मदद मांगने के दौरान वो अमरीकी ग्लोरिया के मुंह पे कपड़ा डाल के उसे किडनैप ही कर लेता है। लेकिन जैसे ही ग्लोरिया के मुंह से कपड़ा हटता है तो वो खुद को एक पुराने से घर में दो लोगों के सामने पाती है, जो असल में अमेरिका की ड्रग इन्फोर्समेंट एजेंसी यानी डी ई ए के लिए काम करते थे। पहले तो वो लोग ग्लोरिया पे लीनो के साथ काम करने का इल्जाम लगाते हैं उस बारूद वाली गाड़ी को कोने वाले घर पे खड़ा करने के लिए, जो कि डी ई ए का सेफ हाउस था। और अब या तो ग्लोरिया को तीस से चालीस साल की जेल होगी या वो डी ई ए वालों की मदद करे, जिसके लिए डी ई ए वाले उसे एक चिप देते हुए उस चिप को रेडियो सेलफोन के पीछे लगाना सिखाते हैं, क्योंकि उस फोन को ट्रैक नहीं किया जा सकता था। लेकिन डी ई ए वाले ग्लोरिया को छोड़ने से पहले अपना मोबाइल नंबर याद कराते हुए कहते हैं कि अगर उन्हें चिप की मदद से लीनो की लोकेशन मिल गई तो ग्लोरिया की सुरक्षा की जिम्मेदारी उनकी होगी। साथ ही वो उसकी दोस्त सूजू को ढूंढने में भी उसकी मदद करेंगे। फिर ग्लोरिया टैक्सी से अपनी दोस्त सूजू के घर पहुंचती है, जहां उसे अपनी दोस्त और उसका छोटा भाई दोनों ही नहीं मिलते। वहां सूजू उस रेडियो सेलफोन को ऑन नहीं करती क्योंकि वो जानती थी कि उसे ऑन करते ही लीनो उस तक पहुंच जाएगा। लेकिन जब वो नहाकर बाहर आती है तब वो पाती है कि उसका सेलफोन वहां मौजूद नहीं है, जो कि सूजू का भाई ऑन कर चुका होता है गेम्स खेलने के लिए। तभी ग्लोरिया को लीनो का फोन आता है और वो समझ जाती है कि वो फिर से फंस चुकी है। ग्लोरिया फौरन ही फैसला करती है सूजू के भाई को उसकी आंटी के घर पे भेजने का। मगर जैसे ही ग्लोरिया सीढ़ियों से नीचे जाती है तो वो लीनो को अपने सामने पाती है, जिसके बाद लीनो के लोग अपने घायल साथियों को लेकर वहां पहुंच जाते हैं और वहां लीनो की बात मानकर ग्लोरिया अपने कमरे में लौट जाती है। अगली सुबह लीनो पैसों की गड्डियां ग्लोरिया के पेट पे बांध देता है। साथ ही एक गाड़ी के नीचे की वेल्डिंग खोलते हुए वो लोग उसमें ड्रग्स भर रहे होते हैं, जिसे ग्लोरिया को अमेरिका ले जाना होगा, जिसके लिए लीनो उसका पासपोर्ट और लाइसेंस उसे वापस कर देता है। और ये सब ग्लोरिया को सूजू के भाई को बचाने के लिए करना पड़ रहा होता है, जिसे ग्लोरिया गाड़ी से उसकी आंटी के घर पे भेज देती है। लेकिन लीनो के लोग उस छोटे बच्चे के पीछे ही रहते हैं ताकि ग्लोरिया गद्दारी ना कर सके।
तभी ग्लोरिया भी उस ड्रग्स वाली गाड़ी में बैठ जाती है जिसको उसे अमेरिका ले जाना होता है। फिर ग्लोरिया उस गाड़ी में लगे जी पी एस की मदद से आगे बढ़ती हुई मेक्सिको और अमेरिका के बॉर्डर पे पहुंचती है, जहां हजारों गाड़ियां कतार में इंतजार कर रही होती हैं अमेरिका जाने के लिए। साथ ही वहां की सिक्योरिटी चेकिंग को देख ग्लोरिया बहुत घबराई होती है, लेकिन वो किसी तरह से अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखते हुए सिक्योरिटी वालों को चकमा दे अमेरिका घुसने में कामयाब होती है। फिर ग्लोरिया गाड़ी से अमेरिका के सैन डियागो इंडस्ट्रियल एरिया पहुंचती है, जहां के एक कारखाने में पहले से उसका इंतजार हो रहा था। वहां एक काला शख्स ग्लोरिया के पेट पे बंधे पैसे लेने के बाद उसकी गाड़ी के नीचे से ड्रग्स भी निकाल लेता है और ग्लोरिया वहां से एक दूसरी हथियारों से भरी गाड़ी लेकर निकल पड़ती है। लेकिन जब कुछ लेने के लिए ग्लोरिया उस गाड़ी से बाहर होती है तब उसे लीनो का फोन आता है, जो ग्लोरिया को बुल फाइटिंग ग्राउंड के पार्किंग एरिया में आने का निर्देश देता है। तभी ग्लोरिया अपने पर्सनल फोन से ये जानकारी डी ई ए वाले ऑफिसर को सौंप देती है, जो ग्लोरिया से वादा करते हैं कि उस पार्किंग एरिया में मौजूद पीले गेट के पार एक वैन उसे बचाने के लिए मौजूद होगी। फिर ग्लोरिया उस गाड़ी से एक बार फिर से बॉर्डर क्रॉस करके मेक्सिको पहुंच जाती है, जहां वो बताए गए खुले मैदान वाले पार्किंग एरिया में पहुंच उस पीले गेट की तरफ बढ़ने लगती है जो डी ई ए वालों ने बताया था। लेकिन तभी उसे चार गाड़ियां घेर लेती हैं, जिसमें से एक गाड़ी से पोलो उतरकर हथियारों की जांच कर उन्हें दूसरी गाड़ी में डलवाना शुरू कर देता है, जिसपे डी ई ए वाले दूर से नजर रखे होते हैं। फिर जब गाड़ी में बैठे लीनो के बुलाने पे ग्लोरिया उसके पास पहुंचती है तब डी ई ए वाले गोलियां चला देते हैं, लेकिन उसमें दोनों ही बच जाते हैं और लीनो खुद भी गाड़ी से निकल अपने आदमियों के साथ मिलकर गोलियां चलाते हुए उनका सामना करने लगता है कि तभी पुलिस वालों की गाड़ियां भी वहां पहुंचने लगती हैं। इस सब का फायदा उठा ग्लोरिया पीले गेट की तरफ दौड़ती है, लेकिन वो पीले गेट पे ताला लगा पाकर डी ई ए वाले ऑफिसर को अपने पर्सनल मोबाइल से फोन कर उसे सुरक्षित ले जाने वाली वैन के बारे में पूछती है, लेकिन डी ई ए ऑफिसर अपने वादे से मुकर जाता है, जिस कारण ग्लोरिया अपना फोन वहीं फेंक देती है। उसी वक्त ग्लोरिया को गोलीबारी के बीच में फंसा देखकर लीनो पुलिस वालों पर गोलियां बरसाते हुए उसकी तरफ दौड़ता है, लेकिन जब वो ग्लोरिया को लेकर वापस अपने आदमियों की तरफ आ रहा होता है तब उसके पैर पे एक गोली लग जाती है। तभी ग्लोरिया वापस मुड़ अपने कंधे का सहारा देते हुए लीनो को उस गोलीबारी से बचाकर गाड़ी तक ले आती है जिससे वो हथियार लाई थी, और ग्लोरिया उस गाड़ी से लीनो को लेकर निकल सके इसलिए पोलो एक बंदूक से वहां मौजूद पुलिस की गाड़ियों पर बॉम्ब फेंक उन्हें उड़ाने लगता है, जिसका फायदा उठा ग्लोरिया लीनो को लेकर हथियार वाली गाड़ी से पार्किंग एरिया से निकल जाती है। साथ ही वहां पोलो अपनी बंदूक से बॉम्ब फेंकते हुए डी ई ए वाले ऑफिसर को भी खत्म कर देता है। फिर वो सब गाड़ियां गांव के रास्ते को पार करती हुई पहाड़ों के बीच बने एक सेफ हाउस तक पहुंचती हैं, जहां पोलो ग्लोरिया को धक्का देते हुए उस पर पुलिस वालों को खबर देने का इल्जाम लगाता है। मगर लीनो ग्लोरिया की तरफदारी करता है क्योंकि ग्लोरिया ने उसकी जान बचाई थी। साथ ही उन लोगों के बीच मौजूद खबरी का पता लगाने के लिए पोलो को निर्देश देने के बाद सेफ हाउस की तरफ बढ़ जाता है। कुछ देर बाद जब ग्लोरिया मरहम पट्टी कर रही होती है लीनो की, तब ग्लोरिया के पूछने पे लीनो बताता है कि डी ई ए वाले मेक्सिको पुलिस चीफ सौसेदो के साथ मिले हुए हैं, क्योंकि लीनो पहले मेक्सिको बॉर्डर पे सभी गैरकानूनी लेन देन को देखता था, लेकिन अब पुलिस चीफ सौसेदो उन सब कामों को अपनी निगरानी में करवाना चाहता है। मगर लीनो इससे ज्यादा जानकारी ना देते हुए ग्लोरिया को किचन में मदद करने के लिए भेज देता है।
जहां ग्लोरिया की मुलाकात होती है एक और लड़की से जिसके परिवार को मारने की धमकी देते हुए उसे गुलाम बना रखा होता है और वो अपने हाथ पर बना गुलामी का चिन्ह भी दिखाती है। तभी पोलो और लीनो वहां आ जाते हैं जो सबके रेडियो सेलफोन ले रहे होते हैं ताकि पता लगा सके कि गद्दार कौन है, जिस कारण ग्लोरिया को भी अपना फोन देना पड़ता है। मगर पोलो उस दूसरी लड़की से फोन लेने के बाद उसे अपने साथ कमरे में ले जाने लगता है, लेकिन उससे पहले सेलफोन से भरी थैली को किचन के साथ बने कमरे में रखते हुए उसे लॉक कर वहां से चला जाता है। तभी ग्लोरिया देखती है कि लीनो और उसके आदमी दारू पीते हुए मस्ती कर रहे हैं और वो बड़ी ही चालाकी से एक टॉवल को गैस के पास रखते हुए गैस को ऑन करके वॉशरूम चली जाती है। दरअसल उस वॉशरूम का एक दरवाजा साथ वाले कमरे में भी खुलता था जिसमें सबके मोबाइल पड़े थे, मगर ग्लोरिया वहां पाती है कि सभी रेडियो सेलफोन एक जैसे हैं। और दूसरी तरफ लीनो के आदमी किचन में लगी आग को बुझाने में लगे होते हैं। तभी ग्लोरिया कमरे में अपने मोबाइल को ढूंढ उसमें से चिप निकाल दूसरे मोबाइल में लगा देती है और वॉशरूम से होती हुई किचन में पहुंचकर ऐसे अनजान बनती है जैसे उसे कुछ पता ही ना हो। फिर उस रात को पोलो अकेले में सभी रेडियो सेलफोन्स की जांच करके पता लगा रहा होता है कि गद्दार कौन है। और अगली सुबह बंदूक के दम पर ग्लोरिया को नींद से उठाकर लीनो अपने साथ ले जाता है। पहले तो ग्लोरिया को बहुत डर लग रहा होता है कि उसका राज खुल चुका है, लेकिन लीनो उसे बंदूक चलाना सिखाना चाहता था ताकि अगर ग्लोरिया फिर से गोलीबारी में फंस जाए तो अपना बचाव कर सके। और ग्लोरिया को कुछ देर बंदूक का अभ्यास करवा लीनो उसे तैयार होने के लिए भेज देता है, जिसके बाद वो दोनों गाड़ी से कुछ दूरी पे मौजूद एक लोकल रेस्टोरेंट पहुंचते हैं जहां लीनो सबको जानता था। वहां लीनो ग्लोरिया के साथ अपना मनपसंद खाना खाते हुए अपने बारे में बताता है कि कैसे वो मेक्सिको में पैदा हुआ और फिर कुछ साल अमेरिका में भी बिताए। फिर जब लीनो और ग्लोरिया वापस सेफ हाउस पहुंचते हैं तब पोलो उनका इंतजार कर रहा होता है क्योंकि उसे एक शख्स के रेडियो सेलफोन में चिप मिल चुकी थी और वो होती है दूसरी लड़की जिसको उन्होंने गुलाम बना के रखा था। मगर जैसे ही लीनो अपनी बंदूक निकालता है तब ग्लोरिया उसे रोकने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन लीनो के आदमी ग्लोरिया को वहां से ले जाते हैं और ग्लोरिया बस बेबस खड़ी दूर से लीनो को गोली चलाते देखकर रो पड़ती है। उस रात को जब ग्लोरिया मायूस बैठी होती है तब लीनो उसे समझाने भी आता है कि उसे जिंदा रहने के लिए ऐसा करना पड़ता है। अगली सुबह लीनो ग्लोरिया को एक औरत से मिलवाता है जो उसके लिए ड्रेसेस लाई होती है। दरअसल लीनो चाहता था कि Gloria Miss Bala beauty contest में हिस्सा ले, लेकिन ग्लोरिया भड़क जाती है। तब लीनो उसे अपने फोन पे उसकी दोस्त सुजू की video दिखाता है जिसमें सुजू को वैश्यावृत्ति के लिए बेचा जा रहा था। वहाँ लीनो ये भी बताता है कि पुलिस चीफ सौसेदो दरअसल लड़कियों को अगवा करके बेचने का काम करता है और मिस बाला कॉन्टेस्ट के बाद होने वाली पार्टी में सुजू की बुकिंग हो चुकी है और ये सब उसके आदमी ने पता लगाया है जो एक क्लाइंट बन के लड़कियों को खरीदने के लिए गया था। वहाँ ग्लोरिया बहुत लाचार महसूस कर रही होती है। तब लीनो उसे बताता है कि सौसेदो हर साल ब्यूटी कॉन्टेस्ट जीतने वाली लड़की को अपनी पार्टी में बुलाता है, जहां ग्लोरिया को उसे अकेले बेडरूम तक लाना होगा। फिर ग्लोरिया तैयार होकर लीनो के आदमी के साथ निकल पड़ती है मिस बाला कॉन्टेस्ट के लिए और वहां की पुलिस वालों में भी लीनो के आदमी शामिल होते हैं। साथ ही उन लोगों ने जजेस को पहले से खरीद रखा था और ग्लोरिया को बस स्टेज पर पूरे आत्मविश्वास के साथ खड़ा होना था, जहां दर्शकों के बीच में सौसेदो भी मौजूद होता है। और ग्लोरिया के मिस बाला कॉन्टेस्ट जीतने के बाद सौसेदो का एक आदमी उसे पार्टी का न्योता देने आता है। फिर पार्टी में जाने से पहले ग्लोरिया एक बहुत छोटा सा ईयरफोन अपने कान में लगा लेती है जिसके जरिए वो लीनो से बात कर सके।
ग्लोरिया वहां से गाड़ी में बैठकर सीधा पहुंच जाती है समुद्र किनारे बने एक विला पर, जहां सिक्योरिटी चेक से गुजरने के बाद वो अंदर चल रही पार्टी में जाती है और वहां पार्टी में लड़कों का दिल बहलाने के लिए कई लड़कियां मौजूद होती हैं, जिनके बीच में से होती हुई ग्लोरिया पहुंचती है सौसेदो के पास, जिसे वो अपनी बातों में फंसा लेती है। तभी वहां से सौसेदो का आदमी ग्लोरिया को अपने साथ ले जाकर पार्टी में एक जगह इंतजार करने को कहता है, जब तक वो साथ वाले विला में सौसेदो और उसकी रात गुजारने का इंतजाम न कर दे। वहीं ग्लोरिया मौके का फायदा उठा उस विला का नंबर लीनो को बता देती है, जो फोन पर उसे जल्दी आने का वादा करता है। साथ ही ग्लोरिया की नजर उसकी दोस्त सूजू पर पड़ती है, जो कि किसी आदमी का दिल बहलाकर आ रही होती है। फिर ग्लोरिया और सूजू एक दूसरे से मिलकर काफी भावुक हो जाते हैं, जहां सूजू बताती है कि उस रात क्लब में शूटआउट के बाद उसे कुछ लोग उठा के ले गए थे, जिन्होंने उसे बेच दिया था उसके हाथ पर एक निशान बनाकर, जिसे देख ग्लोरिया फौरन ही समझ जाती है कि ये लीनो का काम है और वो उसे बेवकूफ बना रहा था, क्योंकि ऐसा ही निशान उस लड़की के हाथ पर भी था जो उसे लीनो के सेफ हाउस में मिली थी। तभी सौसेदो का आदमी वहां पहुंच ग्लोरिया को ले जाता है साथ वाले विला की तरफ, जहां सौसेदो उसका इंतजार कर रहा था। दूसरी तरफ हम विला के बाहर पुलिस के कपड़ों में लीनो के आदमियों को घेराबंदी करते हुए देखते हैं और विला के अंदर जब सौसेदो ड्रिंक बना रहा होता है तब ग्लोरिया एक कार्ड पर सच्चाई लिख सौसेदो को दिखाती है कि लीनो उसे मारने आ रहा है, जिस कारण सौसेदो अपने आदमी के साथ दबे पांव निकल जाता है और वो लोग एक पुलिस वाले को ग्लोरिया के साथ बिस्तर में लिटा देते हैं। तभी पुलिस के कपड़ों में पोलो वहां पहुंच फायरिंग शुरू कर देता है, लेकिन ग्लोरिया बिस्तर से नीचे छुपती हुई खुद को बचा लेती है, मगर असली पुलिस वाले गोलियां चलाते हुए पोलो को ढेर कर देते हैं और वहां ग्लोरिया चुपके से बिस्तर के नीचे से निकल सबको मरा हुआ पाकर आगे बढ़ जाती है मर रहे पोलो की तरफ, लेकिन वो सिर्फ पोलो से बंदूक छीन उसे मरता हुआ छोड़ वहां से पूरे आत्मविश्वास के साथ अपनी दोस्त को बचाने के लिए निकल पड़ती है। दूसरी तरफ सौसेदो दबे पांव गाड़ी से निकलने की कोशिश कर रहा होता है, मगर बाहर मौजूद लीनो अपने आदमियों के साथ फायरिंग शुरू कर देता है और उसी वक्त ग्लोरिया साथ वाले विला से अपनी दोस्त सूजू को ढूंढ उसे लेकर बाहर आ ही रही होती है कि बाहर मौजूद सौसेदो सूजू को अपने आप को गोलियों से बचाने के लिए पकड़ लेता है। फिर लीनो इससे पहले कि गोली चलाता सौसेदो की तरफ, ग्लोरिया ही सौसेदो के पैर पर गोली मार अपनी दोस्त को छुड़ा लेती है और लीनो आगे बढ़ता है, जहां वो जमीन पर घायल पड़े सौसेदो को गोली चलाते हुए मार डालता है। मगर अब गोलियां खत्म हो चुकी होती हैं और ग्लोरिया उस पर बंदूक ताने खड़ी होती है, जो सूजू को उसके हाथ पर बना निशान दिखाने को कहती है। तब जैसे ही लीनो अपनी दूसरी बंदूक निकालने की कोशिश करता है, ग्लोरिया उस पर गोलियां चलाते हुए उसे मार डालती है और इससे पहले कि ग्लोरिया सूजू के साथ वहां से निकल पाती, पुलिस वालों की कई गाड़ियां वहां पहुंच उन दोनों को अपने कब्जे में ले लेती हैं। जिसके बाद हम सूजू को जेल में कैद देखते हैं और ग्लोरिया को एक इन्वेस्टिगेशन रूम में जिमी नाम के ऑफिसर के सामने। लेकिन ये वही शख्स होता है जिसे ग्लोरिया ने सैन डियागो इंडस्ट्रियल एरिया में पैसे और ड्रग्स सौंपे थे। वहां जिमी ग्लोरिया की बहादुरी को देखते हुए उसे अपनी तरह सीक्रेट एजेंट बनने के लिए कहता है। दरअसल वो जगह अमेरिका की सिक्योरिटी एजेंसी सी आई ए का ऑफिस होती है। फिर ग्लोरिया सौदा करती है जिसमें वो अपनी दोस्त सूजू को जेल से छुड़ाकर गाड़ी में अपने साथ उसके छोटे भाई के पास ले जाती है। आखिर में ग्लोरिया सूजू को अलविदा कह गाड़ी में जिमी के साथ चली जाती है एक सीक्रेट एजेंट की तरह बुरे लोगों का सामना करने के लिए। Thanks for watching. Do subscribe for more such videos.
Also like, comment and share to support us. Thank you.